नमस्कार मैं हरूत कुमार आप देखरें नीज फॉर्डेशन तजस्वी यादव के बंगले की कहानी बिहार के लिए बिल्कुल नहीं सी है क्योंकि बंगले की अंदर की तस्वीरे अब सामने आ गई हैं अखलेस यादव ने जब उत्तर प्रदेश में अपना सरकारी बंगला चोड़ा तो उसकी तस्वीरे भी सामनी हुई और लिए खुब स्यासत हुई अब तजस्वी यादव के बंगले को लेकरखें बिहार में केज हो गई यह बिहार के उन तमाम सरकारी बंगलों में शाय सबसे जादा है जहां पर इतनी बड़ी संख्या में एसे इंस्टॉल किये गए हो शुशील मोदी ने कहा कि वह भवा निर्मान से कहेंगे कि जो बहुत जरूरी एर कंडिशनर यानि कि जो एसी है उसी को यहां रखा जाए बा इसको इतना मेंटेन करना बहुत बहार बिहार कि अमुख्य मंत्र नितिश कुमार से लेकर के महामहीं राजिपाल की बंगले में इतनी बड़ी संख्या में एसी है या नहीं इसका बहुत कोई थोस फिगर हमारे पास तो नहीं है लेकिन वहां पर जो मौदूद लोग हैं औ इतने एसी एक बंगली में उन्होंने इसे पहले नहीं देखे थे जी हां कुल 35 एसी से जिस्वियादा को बंगला है थंडा रखने की पूरी कोशिश होती है रसल पत्ना के लुटियन जो उसमें माने जाने वाले पाच देशनत मार को बिहार के सबसे बड़े बंगलों में स बहुत पहले से जाहिर कर चुके हैं लेकि तजस्वी आदब जिद प्याड़े थे कि वो इस बंगला को नहीं खाली करेंगे आखरकार हाई कोर्ट ने आदेश दिया कि बंगला खाली कि आ जाए तजस्विया ब्रम जो है वह आर्थिक डंड भी लगाया गया और जब बंग झाल